विए रोडेन्ट टुडेश्य विविल नो इबाउट काइंडस आफ एडवर्ब, तो बच्चों मोस्टली एडवर्ब होते हैं उनके वर्ड की एंडिंग एलवाई से होती है, जैसे बैडली, क्विकली, स्लोली, एटिसी, लेकिन बहुत से एडवर्ब ऐसे होते हैं, जिनकी एंडिंग लवाई से नहीं होती है, तो उन्हें हम कैसे पहचानेंगे? इसके लिए हम उसके काईंड के बारे में जानना होगा.. Now first is adverbs of time, which show when, जो हमें time के बारे में बताते हैं यह काम कब हुआ एक्जामपल देखते हैं I have spoken to him already मैंने उससे पहले बात की है Already adverb time के बारे में बता रहा है दोसरा एक्जामपल देखते हैं He comes here daily So daily जो है यहाँ time के बारे में बता रहा है कि वह हर रोज यहाँ आता है तो यह कौन सा adverb हुआ यह adverb of time हुआ Now second is adverbs of frequency Frequency means frequently कितना frequently पर वर्क हो रहा है Which show how often एक्जामपल देखते हैं I have told you twice Twice बता रहा है कि मैंने आपको कितनी बार बताया है Twice means दो तैम दो बार तो twice word यहाँ पर यह बता रहा है How frequently So it's an adverb of frequency दोसरा एक्जामपल देखते हैं विच शो वेर वर्क कहां हुआ एक्जामपल है Stand here यहां खड़े रहो So here एक प्लेस के बारे में बता रहा है एक्जैक्ट कहां पर खड़े हुआ है So this is an adverb of place Next example देखते हैं He looked up उसने कहां देखा Up So up बता रहा है एक्जैक्ट प्लेस के बारे में कहां देखा So it's an adverb of place Now fourth is adverbs of manner जिसको हम कह सकते हैं Which show how or in what manner Work कैसे हुआ और किस manner से हुआ Example देखते हैं He reads clearly वो पढ़ता है लेकिन clearly तो clearly बता रहा है कि किस तरह से वो clearly अपने work को कर रहा है So clearly is an adverb of manner और इसकी ending भी ly से हुई है Next example This story is well written Well जो है बता रहा है कि किस तरह से इस story लिखी गई है So well word is an adverb of manner Thank you